वो और के बाद रेचल अपने हस्बंड के पास आती है, जिस घर में रह रहे थे, उस घर को उसी के ओनर के साथ उन्हें शेर करना पड़ता है, और इसी वज़े से सारी प्रॉलम हुई थी, हस्बंड वाइफ के बीच में भी जैसे चीज़े लग रही थी, वैसी थी नहीं हेलो फ्रेंट्स, आज मैं आपको The Aftermath, ये 2019 की एक बहुत ये अच्छी ड्रामा मुवी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ, अगर आपको वीडियो चलागता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा, बीना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार होती हैं, और हम अमारी में गैरेक्टर रेचल को जर्मनी में आता हुआ देख सकते हैं, ये 1945 का टाइम था, इंगलन ने जर्मनी पर हमला किया था और वो जीच चुके थे, रेचल का हस्बन ये इंगलन के लिए बहुत बड़ा ओफिसर था, वो और अब खतम मानने कर डारेक्टली कैम्स में रहना पड़ेगा, रेचल जब यहाँ वर बहुची तो उसका हस्वन लुईस उसे लेने के लिए आया हुआ था, अभी अभी जो वार खतम हुए, इन दोनों के लिए बहुत ही हार्ट थे, अब यहाँ पर वो न्यू स्टार्ट करना चाहते यह जब घर पर बहुचें, तो होम होना है, जिसे आप खाली करना पड़ेगा, इसका नाह में स्टीफन यहीने वेलकम करता है, यह बहुत ही ब्यूटिफुल सा हाउस था, रात में लुईस और रेचल जब एक साथ हैं, तो वार में उन्हें कितने तकलीफ हुई थी, इसके प्रेट का वाल से भागने लगया, तो एक ओफिसर को उसे शूट करना पड़ता है, मरते मरते भी वो हिटलर का ही नाम लेता है, लुईस को यह देखकर बुरा लगा, क्योंकि यह सिर्फ एक टीनेजर था, घर में रेचल जब घुम रही थी, वो स्टीफन की बेटी को भी जिसका नाम है फ्रेडा, फ्रेडा नारास थी क्योंकि उसका ही घर है, और उसे ही इस तरीके से निकाला जा रहा है, थोड़ी देर में जब लुईस घर पर आया, तो रेचल उसे पुछती है कि प्रिवियस ओनर यहा से कब जाएगा, लुईस दिल का बहुत ही अच्छा था वो कहता है बाहरालत बहुत ही साथा खराख है, अगर हमने स्टीफन और उसकी बेटी को इस तरीके से बाहर बेच दिया, तो उनके खाने पिने का भी कोई भी ठीकाना नहीं रहेगा, वो कहता है हम उन्हें रहने के लिए उपए का फ्लोर दे सकते हैं, रेचल इस पर गुस तो रेचल को थोड़ी भी पसंद नहीं आती, इस पर स्टीफन ने का कि बहुत ही फेमस चेयर है, सबसे जादा कमफरटेबल, रेचल को ऐसा नहीं लगता, स्टीफन ने का इस चेयर के बनाने की पीछे भी फिलोसोफी है, यहां की सारी चीज़े वो हेट कर रही थी, स्टी रेचल में जब वार चल रहा था, तो इनके बेटी की एक बॉम की वज़े से टेथ हो गए, इसी वज़े से रेचल बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है, बाद लेते वक्त भी रो रही थी, इसे लूइस नोटिस करता है, रेचल और उसके फ्रेंड डिसकस करे थे, स्टीफन अब भी उनके साथ क्यों रहता है, रेचल के फ्रेंड ने उसे का, स्टीफन शायद तुम लोगों को हेट करता होगा, वो दिखाता नहीं, पर फिर भी हाक कि सब लोग हमें हेट करते है, रेचल जब घर पर आये, तो स्टीफन की बेटी घर का पियानो बजा रही थी, स्ट स्टीफन अपनी बेटी को समझाने की कुशिश करता है, पर वो भी बहुत ज़्यादा हर्ट है, तो इस वज़े से उसकी कोई भी बात नहीं मानती, नेक सिन में हम फ्रेडा को काम पर जाता हो देखते है, वहाँ पर वो एक लटके से मिली, जिसका नाम था अलवर्ड, हिटलर को मानता है, लुइस कहता है, आप इस तरीके से लोगों को जैज नहीं कर सकते, मैंने उसकी आखों में देखा है, वो हमें नहीं मारना चाहता, लुइस के फ्रेंड को अभी बी स्टीफन पर शक था, तुसे इंक्वारी के लिए बुलाय जाता है, उसे वो पूछते तुमारी फैमिल हीटलर के लिए गंस वेगरा सप्लाय करने में इनवॉल थी, इसके बारे में तुम क्या कहना चाहते हो, स्टीफन ने कहा क्यों मेरे फादर इनलॉग का बीजनिस था, इसे मेरा कोई भी देना देना नहीं है, वो उससे वार के बारे में पूछते हैं, स्ट स्टीफन को ज्यादा बुरा ना लगें, तो इसलिए लुईस यहाँ पर ही इन्वेस्टिकेशन बन कर देता है, स्टीफन के आइडेंटिटी के वेगरा पैपर अब भी गवर्मेंट के पास थे, अब तक उन्होंने उसे अप्रू नहीं किया है, इसी के पैरललल में हम गरेटा घर में सारी चीज़े देख रही थी, इन चीज़ों में रेचल ने लुईस को दिया हुआ एक कीफ्ट था, इसमें उनकी और उनके बेटे की भी फोटो थी, ये गरेटा चुरा लेती है, स्टेफन अल्रेडी डिस्टब था, पर जब वो घर पर आता है, तो रेचल उसपर गुसा हो रही थी, उससे बुछती है, यहाँ पर की पेंटिंग आकही है, क्या पर हिटलर की पेंटिंग थी, स्टिफन उसपर गुसा हो गया, कहता है, अगर तु wingaz करती हो, तो यहाँ से निकाल क्यों नहीं देती, अगर तुम्हें रिजन नहीं मिल रहा तो मैं तुम्हें रिजन दे देता हूँ वो रेचल के पास आ गया और उसे किस कर लेता है गुसे में वहाँ से चला गया रेचल कुछ भी बोल नहीं पाई नेक सिन में हम देखते है फ्रेडा और उसका फ्रेंड अलबर्टी तोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्प्रेंट करने लग गए थे फ्रेडा को बहुत अच्छा लगता था एक रात रेचल और लुईस के हाँ उनके फ्रेंड आने वाले थे रेचल ने बहुत अच्छे से ड्रेस किया था तो लुईस को भी बहुत अच्छी लग रही थी वो उसकी तारीफ करता है उसके पास आता है अच्छे से म्यूजिक लगाया हुआ था ये एक दूसरे के साथ इंटीमेट होना चाहते थे पर लुईस को तभी कॉल आ गया सीटी में प्रोटेस चल रहा था तो वहाँ उसे जाना पड़ता है प्रोटेस करने वाले लोगों ने लुईस पर भी हमला कर दिया पर वो सिर्फ उन लोगों को हेल्प करना चाहता था आज रात भी स्टीफन बाहर था वो सिर्फ वहाँ से गुजर रहा था फिर भी पुलीस की मार उसे खानी पड़ती है वो वेचारा हर्ट होकर घर पर आया तो घर पर रेचल और उसके फ्रेंड सब पार्टी कर रहे थे लुईस का एक फ्रेंड रेचल की वाइफ का पियानो बहुत ही अजीब तरीके से बजा रहा था स्टीफन कोई अच्छा नहीं लगता तो उसे उसने स्टॉप करने के लिए का पर इफ्रेंड मानता नहीं इन दोनों में फाइट होने वाली थी पर सारे लोगों ने स्टीफन को रोक लिया स्टीफन की सर पर बड़ी चोट थी तो रेचल ने देखा और उसे मलम पट्टी कर दिया स्टीफन ने कहा कि तुम मुझे इग्नोर कर रही हो रेचल कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये दोनों करीब आ गए थे तो इंटिमेट होने लग जाते है तब ही ने लुईस की गाड़ी का आवाज आया और इन्होंने अपने आपको रोक लिया लुईस भी जादा कुछ शक नहीं करता अगली दिन बात्रों में रेचल ने उसे दिया हुआ गिफ्ट वो चेक कर रहा था तो उसे मिल नहीं पाता उसने फ्रेडा से बुचा क्या तुमने उठाय था उसमें मेरे बेटे की फोटो है क्या तुम मुझे वापस कर सकती हो पर फ्रेडा उसे इग्नोर करकर चली गी जब लुईस और रेचल एक साथ है तो रेचल ने उसे का हामारे बेटे की डेट के बाद तुमें छे दिनों की छुटी मिल सकती थी पर तुमने ओ ली नहीं तुम अपने जॉब के लिए चले गए ऐसा क्यों? मुझे तुमारी जरुवत थी तुम इस तरीके से कैसे बहेव कर सकते हो लुईस कहता है कि कंट्री में वार चल रही थी मुझे जाना जरूरी था वो इस पर जादा बात नहीं करना चाता तो यहां से चला जाता है पाच्छे दिनों के लिए लुईस को काम पर धूर जाना पड़ता है एक साम रेचल बहुत ही अकेली पड़ गई थी वो पियानों बजाने लग जाती है यह वही दून थी चो स्टीफन की वाइब बजाया करती थी यह सुनगर फ्रेडा भी उसके पास आके वो भी उसके साब प्ले करने लग गे एक नोट बजाते बजाते फ्रेडा ने गलती करती तो रेचल कहती है मेरा बेटा अभी कभी यह नोट बजा नहीं पाता था उसे अपने बेटी की बहुत याद आ रही थी तो वेसे हो रोने लग गए स्टीफन विर उसके पास आया और उसे सहारा देता है अगले दिन रेचल ने स्टेफन और फ्रेडा को फाइदा उठा रही थे लुईस इसकी इन्वेस्टिएशन कर रहा था इसमें हम देख सकते हैं कि अलवर्ट का भी फोटो है फ्रेडा का बॉइफ्रेड पैरलल में रेचल और स्टीफन एक दुसरे के साथ मज़े कर रही थे स्टीफन रेचल से कहता है तुम मेरे साथ खुश हो तुम्हारे चेरे पर स्माइल है जब से तुम यहाँ पर आई तब से तुमने कभी अभी स्माइल नहीं किया था मैं अब यहाँ से दूर चले जाने वालो माउंडन्स में रहने वालो एक अच्छा सा घर बिल्ट करूँगा जहाँ पर तुम भी मेरे साथ आ सकती हो रेचल कहती कि अब तक तुम्हें तुम्हारे पेपर्स नहीं मिले है स्टीफन कहता है कि यह सब हो जाएगा नेक्सिन में हम देखते है कि फ्रेडा जब अलवर्ट के पास आई हुई थी तो उससे वो लुईस के बारे में पूछ लेता है हमेशा उसे लुईस के बारे में सारी इंफोर्मिशन जाननी थी स्टीफन को उसके पेपर जल से जल मिल जाए इसलिए रेचल अपने फ्रेंड से हेल्प मांग लेती है उसके फ्रेंड को भी पता चल गया था कि स्टीफन और रेचल की बीच में अफेर है लुईस जब अपने काम से घर पर वापस आया तो बहुत ही खुश था वो गहता है मेरे बाहस एक गुड निउस है इक गुड निउस देने के लिए उसने स्टीफन को भी नीचे बोला है उसने का कि अब हम दोनों फिर से इंगलंड वापस जाने वाले है रेचल भी पहले यही चाहती थी पर अब स्टीफन की वज़े से वो बहुत ही ज़ादा कन्फियूज हो गही थी आज राते दुनों पार्टी पर जाने वाले थे इसकी इन्फोर्मेशन फ्रेडा अलबर्ट को दे देती है पार्टी में जाने से पहले रेचल स्टीफन से चुप चुप कर मिली स्टीफन कहता है कि उसे बता दो रेचल डर रही थी पर स्टीफन बता देगा इससे पहले उसे ही बताना था रेचल और लुईस फिर पार्टी में कहे लुईस का फ्रेड उसे कहता है अगर तुमें कुछ हेल्प की जरूरत थी तुम उसे डारेक्ली मांग लेते जो भी में सोच रहो, ये क्या सब कूछ सच है? रेचल उसे सौरी कहती है, स्टेफन गस्षा थ है तो रेचल ने का हमारे बेटे की डिध पर बद्धर गया था, तुम मुझे छोड़कर चले गए थे, हमारे बेटी की डेध के लिए तुम मुझे दोशी मानते हो, के जा नहीं सकता था अलवड के पीछे बीचे फ्रेडा भी उसका पीछा करते हुए आई हुई थी अचानक से अलवड का पेर फिसल कर वो इस नदी में डूप जाता है फ्रेडा उसे बचाने की कुशिश करती पर वो खुद भी डूप जाती है इस वज़े से लुईस ने उस साती है स्टेफन उसके लिए वरीड था कहता है मैं हमेशा तुम्हें प्रोटिक करूंगा मुझे तुम्हें सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए तुम मेरे लिए बहुत इंपोर्डन्ट हो वो कहती है कि मैं मदर को बहुत मिस करती हूँ स्टेफन ने कहा कि मैं भी करता हू पर हम एक दुसरे के साथ है एक दुसरे का साहर बन सकते है अगली सुबा हम देखते है रेचल और स्टेफन ये दोनों जाने के लिए रेडी थे हैं स्टेफन लुइस को कुछ बोलने वाला था पर लुइस कहता है तो सिर्फ यहाँ से चले जाओ जाते जाते रेचल लुइ जाना पड़ा जब भी मैं तुम्हें देखता था तो हमारे बेटी की मुझे याद आती थी तुम्हारा हसना तुम्हारा वोईस सब कुछ मुझे उसकी याद दिलाता था यह कहकर लूइस रोने लग गया रेचल भी उसे हग कर लेती है इसके बाद वो स्टेफन के साथ चली लूइस उपर आता है अपने बेटे का शर्ट देखकर बहुत रोता है स्टीफन और लूइस की ट्रेन निकलने वाली थी पर रेचल अपना माइंड चेंज कर लेती है स्टीफन कहता है कि ब्लीज ऐसा मत करो मुझे तुम्हारी जरूरत है तुम फिर से अपनी निउ वो इसे गले लगा लेता है जो भी हुआ इसके लिए एक दूसरे को उनोंने माफ कर दिया है अपने बेटे की गुजर जाने के पाद ये दोनों पेइन में थे और इसी वज़े से इस तरीके से बेहीं कर रहे थे जब सही तरीके से इनोंने बात की तब रियलाइस किया कि द आइकन दान में मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुई के साथ तो तेले थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया